यूपीए सरकार के समय भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरे मद्रास हाईकोर्ट के जज को पद पर बने रहने देने को लेकर सनसनीखेज दावे करने वाले जस्टिस Katju अभी लगता है चुप नहीं रहने वाले हैं। अपने आरोपों से सियासी पारा चढ़ा चुके Katju ने अब देश के पूर्व मुख्य न्यायाधीश आर एस Lahoti के सामने कई सवाल खड़े किए हैं। जस्टिस Katju ने अपने ब्लॉग में जस्टिस Lahoti से छह सवाल पूछे हैं। Katju ने कहा है कि क्या मैंने जस्टिस Lahoti को चेन्नई से चिट्ठी नहीं लिखी जिसमें लिखा कि मद्रास हाईकोर्ट के एडिशनल जज पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं। इसके Lahoti को गुप्त रूप से आईबी की जांच करानी चाहिए। Katju ने दूसरा सवाल पूछा है कि उनके आग्रह पर Lahoti ने उस जज की गुप्त आईबी जांच के आदेश नहीं दिए। Katju ने आगे पूछा कि आईबी की रिपोर्ट मिलने के बाद Lahoti, जो उस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, उन्होंने Supreme Court के तीन जजों की कॉलेजियम की बैठक नहीं बुलाई थी, क्या इसमें वो भी शामिल नहीं थे? Katju ने सवाल उठाया कि क्या तीन जजों की कॉलेजियम के सिफारिश को भारत सरकार को नहीं भेजा गया? इसके बाद भी पूर्व जस्टिस Lahoti ने क्या कॉलेजियम के दो जजों से संपर्क साधे बिना ही भारत सरकार को एक पत्र नहीं लिखा कि एडिशनल जज को एक साल और दिया जाए? Katju ने सवाल उठाए हैं कि आईबी रिपोर्ट के बाद भी उस भ्रष्ट जज का एडिशनल जज के रूप में एक साल तक का कार्यकाल क्यों बढ़ाया गया? Katju के सवालों पर जस्टिस Lahoti ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उन्होंने ये जरूर साफ कर दिया कि सब कुछ कानून के मुताबिक हुआ है। वहीं एक और पूर्व न्यायाधीश के जी बालाकृष्णन ने भी Katju के आरोपों को बेबुनियाद बताया है। ये पूरी तरह से बेबुनियाद है, ये तथ्यात्मक रूप से सही नहीं है। एक न्यायाधीश को स्थायी करने में अनुचित समझौता क्या है? दस वर्ष के बाद उन्होंने ये आरोप लगाए हैं और वो भी ऐसे समय में जब एक सज्जन का निधन हो चुका है। वहीं यूपीए की सहयोगी रही तमिलनाडु की पार्टी डीएमके ने भी Katju के आरोपों को बेबुनियाद और आधारहीन करार दिया है। डीएमके की ओर से कहा गया, हम उनके बेबुनियाद और निराधार आरोपों की उपेक्षा करना चाहते हैं। उन्होंने न तो किसी दल का नाम लिया है और न ही किसी न्यायाधीश का नाम लिया है। पूर्व जस्टिस और यूपीए सरकार से जुड़ी पार्टियां जहां आरोपों को खारिज कर रही हैं, वहीं ऐसे लोगों की भी कमी नहीं है जो इसकी पूरी जांच की मांग कर रहे हैं।
तो इस पे जांच होनी चाहिए और जो भी इसमें हो, चाहे वो प्रधानमंत्री रहे हो, चाहे कानून मंत्री रहे या कोई भी रहा हो, उसकी जांच पूरी होनी चाहिए।
देखिए, मैं तो मानता हूं कि जस्टिस Katju की ये जो टाइमिंग है, ये टाइमिंग गलत है और इसमें इसके पीछे हो सकता कोई मकसद ही हो, आ, लेकिन जो सवाल उन्होंने उठाए हैं वो वो अगर तो बेबुनियाद हैं फिर तो जस्टिस Katju को इसको जवाबदेही हो, होनी चाहिए। लेकिन अगर उसमें कोई दम है तब तो जिन जिनके जो जो चीफ जस्टिसेस थे या जो कोलिजियम था उस टाइम का, उस कोलिजियम को की जवाबदेही तो है ना।
इस मामले में Supreme Court में जनहित याचिका दाखिल करने वाले वकील शांति भूषण का मानना है कि 2008 में अदालत ने भी माना था कि प्रक्रिया गलत थी।
सरकार का मिनिमम रोल हो, पाँच मेंबर जो हो उसमें सरकार की तरफ से सिर्फ एक मेंबर सिलेक्ट हो, ऑपोजिशन की तरफ से दूसरा मेंबर सिलेक्ट हो, Supreme Court की ओर से तीसरा मेंबर सिलेक्ट हो, हाई कोर्ट्स की ओर से चौथा मेंबर सिलेक्ट हो, CAG, CVC, chief election commissioner वगैरह पांचवा मेंबर सिलेक्ट करें। तो ऐसे में लोगों की एक फेथ होगी।
कुल मिलाकर आरोपों की जाँच की मांग तो हो ही रही है, लेकिन साथ ही कॉलेजियम सिस्टम पर भी सवाल उठ रहे हैं। Katju ने सवाल भले ही देर से उठाया हो, लेकिन कॉलेजियम व्यवस्था पर पिछले कुछ सालों से जारी बहस को एक नया आयाम जरूर मिल गया है। News night desk, DD News.